Hello everyone, welcome back to Money Matters. आज बात करने वाले हैं Easy Trip Planners के ऊपर। आज से कुछ महीनों पहले भी इस पे एनालिसिस किया था, हमने क्लियरली बात करी थी कि स्टॉक जो है 45 से 37 की रेंज के अंदर कैप्चर रहेगा। इस रेंज में अगर वो 45 के ऊपर निकला तो तेजी बनेगी, 37 के नीचे आया तो वीकनेस बनेगी और स्टॉक नो ट्रेड जोन के अंदर खड़ा है। This is a consolidation zone. इसी रेंज के बीच में बाउंस बैक आएंगे, उसमें कुछ लोग खुश होंगे, हा, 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 तालियां बजाओ, देखो 37 से 45 आ गया, वो खुश होंगे, वापस वहीं आ जाएगा। ये वहीं पे चल रहा था। लेकिन अब पिछले कुछ समय से थोड़ा सा सिनेरियो चेंज हुआ है, पिछले 2 4 5 दिन से भी। रीजन क्या है उसका? उसका रीजन हमारे प्यारे प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी साहब। रीजन ये है कि मालदीव ने कहा इंडिया आउट और मोदी जी ने कहा क्यों नहीं भाई, इंडियंस को कोई कुछ बोल दे आज के समय में मोदी जी को ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है। और मैं आपको बता दूं, महाभारत के बाद अगर कृष्ण अर्जुन की जोड़ी को देखने के बाद मुझे वाकई में कोई जोड़ी अच्छी लगती है वो मोदी अमित शाह की है, जहां मोदी जी अर्जुन लगते हैं मुझे और अमित शाह कृष्ण भगवान का रोल अदा करते हैं, पर्दे के पीछे से रह के सारी स्ट्रेटेजी बनाते हैं। तो ये जोड़ी ऐसी है कि अगर आप एंटी इंडिया कुछ भी करेंगे तो उसके चक्कर में आपको बढ़िया तरीके से धोया जाएगा और बढ़िया तरीके से गांधी जी वाली थ्योरी पे अब ये देश काम नहीं करता है कि ये गाल पे मारा तो ये गाल आगे करेंगे। ये कहता है इस गाल पे अगर हाथ भी आया ना तो हाथ तोड़ के हाथ में देने वाले हैं, ये दोनों वो वाले आदमी हैं। अब आप देख रहे होंगे पाकिस्तान में कितने लोग मारे जा रहे हैं, आ, कुछ कितने लोगों के साथ कुछ हो रहा है, जो भी आतंकवादी थे कहते हैं अज्ञात आदमी ने मार दिया। वो अज्ञात आदमी कौन है हम सब जानते हैं, वो अज्ञात आदमी कौन है और कौन करवा रहा है। हमें गर्व भी होता है कि ऐसे इंसान देश की बागडोर संभालने भी चाहिए। अब मोदी जी विजिट के बाद में यहाँ पे लक्षद्वीप का जो क्रेज है वो बढ़ गया, तो ऐसी ट्रेवल एजेंसीज और इन ट्रेवल stocks को जो है वो एक मोमेंटम मिल गया है और इनको फायदा मिल सकता है। हालांकि हमें ऐसा नहीं कि इनमें मोमेंटम मिला जाके बाय कर लें, हमें इनके चार्ट को स्टडी करना चाहिए, बिकॉज जब मोमेंटम आता है तो उसी में शेयर ऊपर या नीचे हो जाता है। तो हमें अपनी स्टडी के लिए इसको काम में लेना है। और इतना बता दूं कि मोदी जी की जो लक्षद्वीप विजिट है उसकी कुछ लोग तारीफ करने की बजाय कह रहे हैं कि नहीं नहीं मालदीव ज्यादा अच्छा है, इंडिया के ही कुछ लोग क्यों कह रहे हैं, क्योंकि उनको तकलीफ मोदी से है। अब मोदी से तकलीफ होने को वो लोग ये नहीं समझ रहे कि आप मोदी का विरोध करिए, लेकिन मोदी का विरोध करते करते आप देश विरोधी मत बनिए। ऐसे ही मोदी का विरोध करते करते आप राम विरोधी मत बनिए। जिन्होंने राम को काल्पनिक कहा था वो खुद कल्पना बन चुके हैं, आप लोग भी इस चीज को जानते हैं और थोड़े समय बाद वो भी चले जाएंगे इस दुनिया से, तो सत्य में वो कल्पना हो जाएंगे। तो राम को काल्पनिक मत कहिए, मोदी जी का विरोध करिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन राम का और भारत का विरोध ना करिए, ये बेटर होगा। बैक टू our topic, ये चार्ट जो हमें दिख रहा है यहाँ पे, इस पे हम डिस्कशन करने वाले हैं कि अब क्या हो सकता है, क्योंकि ये 45 और 37 की रेंज के अंदर जो वो अटका पड़ा था। अब इस रेंज से क्या बाहर निकल सकता है, ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, इसके लिए हमें डेली चार्ट पे चलना होगा। यहां पर हम चलते हैं, डेली चार्ट को आप देखिए ध्यान से, ये डेली चार्ट है। पिछले 4-5 दिन के इस मोमेंटम को देखिए, जब से मोदी जी का लक्षद्वीप जाना हुआ है, लक्षद्वीप जाने के साथ ही यहां से स्टॉक जो है बूम पकड़ने को तैयार हो चुका है। सिर्फ यही नहीं, बाकी भी ट्रेवल एजेंसी वाले stocks या फिर आप कह सकते हो कि होटल वाले या टूरिज्म वाले जो stocks है उनमें एक मोमेंटम आया। तो इस मोमेंटम में क्या कितनी सच्चाई है या टेम्पररी है वो हमें स्टडी करना चाहिए, तो इसको हम जरूर देखेंगे। लेकिन याद दिला दूं कि इस कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं, पहले हम फंडामेंटली डिस्कशन कर लेते हैं और उसके बाद हम आगे चलेंगे। इस वीडियो में हम उस जो भी बात करेंगे वो एजुकेशन के लिए है, सीखने समझने और समझाने के लिए है।
इस चैनल पे मैं उन्हीं stocks पे बात करता हूं जिन पे आपका कमेंट हो, तो आपका भी कोई स्टॉक के रिगार्डिंग कमेंट है कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं और बिल्कुल आप खुले विचारों के साथ प्रकट कर सकते हैं कि आपको किस स्टॉक पे अगला वीडियो चाहिए। मेरे पास नोट डाउन होगा और हम उसको नोट डाउन करके अगला वीडियो जो बनाने की कोशिश जल्दी से जल्दी करेंगे। किसी भी तरह से बाय सेल करने से पहले अपने एडवाइजर से कंसल्ट करिए और मेरी पर्सनल ट्रेड और इन्वेस्टमेंट जो है वो second channel the bull run stocks पे आती है, उसे भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। अब बात करेंगे इजी ट्रिप के फंडामेंटल की। फंडामेंटली अगर स्टॉक को देखा जाए तो आपको दिख रहा होगा कि स्टॉक की पी काफी अच्छी है, एक अच्छी खासी मार्केट कैप स्टॉक लेके बैठा हुआ है। पी 50 के आसपास है जो लोगों को एक्सपेंसिव लग सकती है, लेकिन जब आप आरओसी और आरओई को देखेंगे तो ये एक्सपेंसिव नहीं होती, ये प्रीमियम वैल्यूएशन को एंजॉय करेगा। जो स्टॉक इतनी आरओसी और आरओई देगा वो प्रीमियम वैल्यूएशन एंजॉय करेगा ही करेगा। यहां पर आपको दिख रहा होगा कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग 65% के आसपास, लेकिन ये पिछले कुछ टाइम में कम हुई है 5% के लगभग, जो कि एक नेगेटिव पॉइंट है और हमें नोट डाउन करके रखना चाहिए। अगर हम इसके आगे बात कर ले कंपनी के प्रॉफिट ग्रोथ की तो अच्छी मानी जाएगी। डेट कंपनी के ऊपर कुछ भी नहीं है, डेट फ्री कंपनी है वर्चुअली। और अगर हम इसके आगे देखें मार्केट कैप, तो मार्केट कैप टू सेल्स भी ठीक ठाक नजर आती है कंपनी की। बात करते हैं इस कंपनी के बिजनेस की, तो बिजनेस को आपको मालूम होगा कि कंपनी जो है यहां पर ऑनलाइन ट्रेवल एजेंसी है और इंडिया की only profitable online travel agency है, जो कि हमें नोट डाउन करना चाहिए। इसके अलावा इसके फंडामेंटल में इनडेप्थ हम जा सकते हैं, बट उतना इनडेप्थ में नहीं जा रहा क्योंकि ऑलरेडी कई वीडियोज में हमने बता दिया है। अब देखते हैं इस कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट्स। अगर क्वार्टर रिजल्ट को देखा जाए इस कंपनी के तो आपको पता चलेगा पिछले कई क्वार्टर से 100 करोड़ से सवा सौ करोड़ के ऊपर का जो सेल्स है वो डाटा हमारे सामने आ रहा है और प्रॉफिट हाईएस्ट एवर कंपनी ने सितंबर में पोस्ट किया है, जो कि एक अच्छा साइन है और बढ़िया साइन हमें मानना भी होगा। अगर आप पिछले कई समय की ग्रोथ उठा के देखें सेल्स की, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, नेट प्रॉफिट की, तो आपको पता चलेगा यहां पे शानदार तेजी हमें देखने को मिल रही है। लेकिन हां, क्या ये ग्रोथ आगे बरकरार रहेगी? मार्केट अगला दाव उस पर खेलेगा। अगर हम बात करें इसके अलावा प्रॉफिट एंड लॉस की, जो कि ईयरली प्रॉफिट एंड लॉस हो, तो इसको अगर आप ध्यान से देख लें तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे सेल्स में भी जबरदस्त ग्रोथ रही है। ईयरली प्रॉफिट एंड लॉस में ईयरली प्रॉफिट को देखिए शानदार प्रॉफिट आ रहा है और हाईएस्ट एवर ट्रेलिंग 12 मंथ का प्रॉफिट भी कंपनी का चल रहा है, तो अच्छा साइन होता है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यहां भी काफी अच्छे नजर आते हैं, जो कि इंडिकेट करते हैं कि एक कंपनी जो कि अपनी सेल्स का लगभग 30% के आसपास का नेट प्रॉफिट मार्जिन रख रही हो, वो कंपनी अच्छी मानी जाएगी। जैसे हमने क्वार्टर रिजल्ट में भी देखा कि 30% के आसपास का अगर नेट प्रॉफिट मार्जिन भी आ रहा है, वो 20% भी होता है तो भी मैं बहुत अच्छा कहता हूं, ये तो कंपनी 30% के आसपास मेंटेन कर रही है। So it is very good. Company की अगर कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखें कई सालों की, जबरदस्त रही है, प्रॉफिट ग्रोथ जबरदस्त है, स्टॉक प्राइस सीएजीआर भी हमें अच्छा ही देखने को मिलेगा जितने टाइम इसको लिस्ट हुआ है उसमें। और अगर हम बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की तो शानदार देखने को मिलेगी। ये ध्यान रखिए, ये पास्ट परफॉर्मेंस है, past performance is not guarantee for the future performance, ये भी हमें समझना है, तो वो चीज हमें चार्ट पे हेल्प मिलेगी। आगे चलते हैं, कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखिए तो प्रमोटर्स ने यहाँ पे अपनी शेयर होल्डिंग कम करी, जो मुझे एक नेगेटिव पॉइंट लगता है। यहां पर अगर बात करें F I S D I S की तो उनकी होल्डिंग लगभग इंटैक्ट है और पब्लिक की होल्डिंग जो है वो बड़ी है। जून से सितंबर क्वार्टर में देखिए पब्लिक की होल्डिंग भी बढ़ी है और नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स को देखिए लगभग अस्सी नब्बे हजार शेयर होल्डर्स जो है वो बढ़ चुके हैं, यानी कि यहां पे रिटेलर भाइयों ने भी अच्छे से माल उठाया है। तो क्या हो सकता है, अब करते हैं चार्ट पर चर्चा, क्लियर पिक्चर देखते हैं कि आखिर में चार्ट बोलता क्या है। तो ये चल रहा है हमारे सामने इजी ट्रिप प्लानर्स का डेली चार्ट। इसको हम कन्वर्ट करेंगे सबसे पहले मंथली पे मंथली व्यू लेना हमारे लिए सबसे पहले जरूरी होगा कि मंथली चार्ट बोलता क्या है। देखिए पिछले दो महीने, आज से एक डेढ़ महीने पहले तक मेरा खुद का व्यू इस पे नेगेटिव था कि अभी तक इसमें मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा, और पिछले पांच छह महीने से मैं बोले जा रहा हूं कि ये कंसोलिडेशन रेंज में मेरे लिए लेने लायक नहीं है। पिछले कितने महीनों से मैं इस रेंज में बोल रहा हूं मेरे लिए नहीं है भाई साहब, जब 45 के ऊपर आएगा तब देखेंगे। लेकिन अब जिस टाइप का ये सेलिंग प्रेशर क्रिएट हुआ था, ये जो सेलिंग प्रेशर क्रिएट हुआ था in the month of November, उसके बाद में in the month of December सारा सेलिंग प्रेशर एब्जॉर्ब होता है, and in the month of January ये कहता है कि हम तो ऊपर निकल रहे हैं। So it is a bullish sign, ये क्लियरली नोट डाउन करना होगा। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है सेटअप के साथ काम करने में, बिना सेटअप के। बिना सेटअप के जिन्होंने यहां लिया है वो आठ महीने से यहीं बैठे हैं, बैठे हैं और अच्छे से आराम से बैठे होंगे कि हाँ हम लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं। और सेटअप के साथ काम करने वाले में फर्क क्या है कि जब शेयर चलने वाला है तब वो आए हैं और अब इनको पिक करना चाहेंगे। ये होती है सेटअप और बिना सेटअप की कहानी। आप आठ महीने से अपना कैपिटल ब्लॉक करके बैठे हो और जो स्मार्ट प्लेयर्स है वो यहां पर अब एंट्री कर रहे हैं क्योंकि उनको पता है कि अब कैपिटल ब्लॉक होने का चांस कब है, अब रिजल्ट आएगा, या तो यहां पे मुझे स्टॉप लॉस मिलेगा या टारगेट मिलेगा, अब रिजल्ट मिलेगा उनके। तो ये होती है सेटअप के साथ काम करने का फर्क। अब मंथली चार्ट हमने देखा, मंथली चार्ट यहां पे हमें फिलहाल जो है वो साइडवेज टू बुलिश है। क्लियरली तो हम बुलिश इसको नहीं कह सकते, साइडवेज टू बुलिश में इसको कह सकता हूं। अच्छा, तो क्लियरली बुलिश कब होगा? क्लियरली बुलिश होगा 45 रुपीस के ऊपर। आपको 45 के ऊपर सस्टेन करना होगा, तब हम ये कह सकते हैं कि मंथली चार्ट क्लियरली बुलिश है। तब तक मंथली चार्ट क्लियरली बुलिश हम नहीं कह सकते, इसको ध्यान में रखिएगा। अब एक चीज अच्छी क्या है, ये इतने बड़े कंसोलिडेशन को काट के अगर ऊपर जाता है तो 45 के ऊपर ही जाना पड़ेगा, तो वहां पे हमें अच्छा इंडिकेशन मिल सकता है अबव 45, ये ध्यान रखना होगा। आगे चलते हैं, यहां पर इसके वीकली चार्ट पे, वीकली चार्ट भी हमें बहुत सी चीजें क्लियर कर देगा। This is the weekly chart, ये आपके सामने प्रेजेंट है वीकली चार्ट। अब देखिए कितने ही हफ्तों का कंसोलिडेशन जो है वो आपको यहां पे दिख रहा होगा, ये कितने ही हफ्तों का कंसोलिडेशन जो है वो आपको यहां पे नजर आ रहा होगा। इसकी अपर रेंज पे स्टॉक आ चुका है। पहले देखिए बार बार लोअर रेंज पे आ रहा था, यहाँ पे लोअर रेंज पे स्टॉक जो है बार बार आ रहा था, इसको तोड़ा नहीं तो एक अच्छा साइन है। मेरी उम्मीद यहां तक यही थी, ये जब स्टॉक यहां खड़ा था मुझे खुद लग रहा था 37 को तोड़ सकता है, गारंटी नहीं है कि तोड़ेगा ही, लेकिन अभी जो है सिचुएशन चेंज हो रही है और लग रहा है कि यहां पे अब 37 टूटने के बजाय 37 एक बेस बन चुका है, ऐसा लगता है बेस फॉर्म हो चुका है और 45 कट सकता है, इस बात के चांसेस जो है वो बढ़ चुके हैं। तो उस बात को हमें नोट डाउन करना चाहिए और अपने ध्यान में लेना चाहिए। तो वीकली चार्ट भी अभी क्या हो रखा है, weekly chart also sideways to bullish. पहले ये वीकली चार्ट क्या था, यहां पर जब तक था स्टॉक तब तक साइडवेज टू नेगेटिव था। अब लेकिन पिछले तीन हफ्तों में पूरा सिनेरियो चेंज हुआ है। The all credit goes to our prime minister Modi ji. पूरा सिनेरियो चेंज हुआ है और यहां से जो है स्टॉक निकलने की तैयारी करता हुआ नजर आ रहा है। इस बात को भी हमें नोट डाउन करना चाहिए, लिखना चाहिए और समझना भी चाहिए। कन्वर्ट करते हैं इसको डेली चार्ट पे, देखते हैं कि डेली चार्ट अभी क्या बोल रहा है। So have a look at daily chart, ये मैंने कन्वर्ट किया आपके सामने।
ये डेली चार्ट है, साथ में यहाँ पे 200 दिन का मूविंग एवरेज का लाइन भी मैंने लगा रखा है। अगर उसको भी आप समझेंगे आपको पता चलेगा इस लाइन के ऊपर जो है स्टॉक सस्टेन नहीं कर पा रहा। देखिए जब से इसके नीचे आया है इसके ऊपर स्टॉक जो है वो सस्टेन नहीं कर पा रहा, लेकिन this is one two three four five six seven, सातवां या आठवां अटेम्प्ट हो रहा है कंपनी की तरफ से जब स्टॉक यहां से इस लाइन के ऊपर जाने की तैयारी कर रहा है। So this is a clear cut indication कि स्टॉक का अब मूड चेंज हो चुका है। इसे ही कहते हैं चार्ट के साथ चेंज होना। जब तक यहां तक था स्टॉक तब तक व्यू अलग था कि भाई साहब एक बार बचेंगे, लेकिन अब जैसे ये स्टॉक वापस इंडिकेशन दे रहा है, so we are changing as per the indication. Indication आने पे काम इसे ही कहते हैं। और तुक्केबाजी करनी हो तो कहीं भी ले लो, हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, ये बोल के आप खुश हो सकते हो, ध्यान में रखिए। तो ये यहाँ पे सेटअप के हिसाब से एक अच्छा इंडिकेशन है। सो डेली चार्ट अगर हम बात करें, वीकली चार्ट बात करें और मंथली चार्ट बात करें, डेली चार्ट क्या बोल रहा है? Sideways to bullish, same चीज ये बोल रहा है, साइडवेज टू बुलिश। यहां पर वीकली भी है, मंथली भी है, तीनों चार्ट एक ही बात बोल रहे हैं। और तीनों चार्ट में बेस फॉर्मेशन का पॉइंट क्या है? Rupees thirty seven, rupees thirty seven is the base formation point. यहां पे अभी भी तीनों चार्ट पे ऊपर पे रेजिस्टेंस क्या है? रुपीस फोर्टी फाइव। ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, इसको काटे बिना ऊपर जा नहीं सकता तेजी में। तो ये हमें ध्यान रखना होगा कि इन तीनों चार्ट पे लेवल इंपॉर्टेंट है। अब बात करेंगे करना क्या है और कर क्या सकते हैं, सारी चीज का डिस्कशन अब होने वाला है। और मैं आपको पर्सनली ये भी बता दूंगा कि मैंने आज इस कंपनी के shares बाय करे भी हैं या नहीं करे हैं, वो भी मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल चलते हैं हम यहां से again weekly and monthly chart पे, ताकि हमें क्लियर पिक्चर वहां पे मिल जाए। This is the weekly chart of Easy Trip Planners. यहां पे बात करते हैं हम सबसे पहले उन लोगों की, हम केस स्टडी करते हैं। देखिए हम कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं देते ना, मेरा काम देखिए दोस्तों आपको मक्खन लगाना है। मैं सिर्फ आप लोगों को इतना ही कहना चाहता हूं कि मुझे बड़ी खुशी होती है जब आप लोग ये कहते हो, 95% जनता आप में से ये कहती है कि हमने आपकी वीडियो से सीखा और पैसे कमाए। मुझे बड़ी खुशी होती है और मैं आप लोगों का बहुत बहुत प्रणाम करना चाहता हूं आपको उसके लिए। लेकिन 5% लोग ऐसे भी हैं जो लोग चाहते हैं कि मैं मक्खन लगाऊं या इन कंपनियों के बारे में मुझे अच्छा नहीं लग रहा तो अभी मैं अच्छा बोलूं। आज अच्छा लग रहा है तो मैं अच्छा बोलूंगा। मैं यहाँ पे अच्छा बोलने के लिए नहीं आता हूं, मैं सच्चा बोलने के लिए आता हूं और जो सच है वो मैं आपके सामने प्रेजेंट करता हूं। तो मेरी हाथ जोड़ के आप लोगों से विनती है कि मैं मक्खन लगाने का काम ना आज करता हूं ना कल करूंगा। मक्खन वो लगाएगा जिसे आपको चूना लगाना हो, मुझे किसी को चूना नहीं लगाना। मेरे ऊपर वाले ने मुझे बहुत दे रखा है और मुझे कोई चूना लगाने की आवश्यकता नहीं है। यहां बात करते हैं इस कंपनी की कि अगर हम ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो क्या कर सकते हैं। यहां बात कर रहे हैं ऑलरेडी अगर हम इन्वेस्टेड हैं, ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, ऑलरेडी इन्वेस्टेड कहां से हो सकते हैं हम? या तो यहां से, यहां से, यहां से, यहां से, यहां से, यहां से, अगर हम कहीं से भी ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो आज की डेट में हम क्या कर सकते हैं? तो मैं आपसे एक चीज पूछना चाहूंगा। सबसे पहले हम चेक करेंगे कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं। अब फंडामेंटल कैसे हैं वो हमने देखे, तो फंडामेंटल्स आर टू गुड, कोई खराब नहीं है, टू गुड फंडामेंटल्स है, कोई खराब फंडामेंटल्स मैं नहीं कह सकता। अच्छा, इसके बाद हम बात करते हैं कंपनी के टेक्निकल कैसे हैं, तो टेक्निकल्स आर स्ट्रॉन्ग. यहां पे क्या है, अभी स्ट्रॉन्ग टेक्निकल हो रहे हैं, तो साइडवेज टू बुलिश है, तो स्ट्रॉन्ग टेक्निकल है। तो हमें ध्यान रखना होगा कि क्या हम अपना अगर माल हमने ऊपर से ले रखा है या यहां नीचे से भी ले रखा है तो क्या इस पॉइंट पे बेच दें, यहां से निकल जाएं? जी नहीं, ये तो बिल्कुल भी समाधान नहीं होगा। तो यहां पे अभी जिनके पास ऑलरेडी लिया हुआ है उनके लिए एक ही व्यू बनता है, होल्ड।
अगर मेरे पास कहीं से भी लिया होता तो मैं आज की डेट में इसको एज इट इज होल्ड कर रहा होता, क्योंकि ये सिंपली मुझे यहाँ पे नजर आ रहा है कि फंडामेंटली ओके है, टेक्निकली स्ट्रांग नजर आ रहा है, तो मैं नहीं बेचता। This is very clear view, यहाँ पे क्लियर हुआ। अब बात करेंगे हम यहाँ पे, अगर हम यहाँ पे फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ध्यान रखिए मैं इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूं पहले, ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहा। आप अगर एक दो महीने के लिए या चार पांच महीने के लिए किसी चीज को लेते हैं तो वो ट्रेडिंग होती है, वो इन्वेस्टमेंट नहीं होता। इस बात को क्लियर करिए, बहुत से नए लोगों को ये नहीं पता। अगर फ्रेश इन्वेस्टमेंट मैं लिख ही देता हूं, फ्रेश इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है एक से दो साल कम से कम, this is minimum time period. Fresh investment का मतलब एक से दो साल कम से कम मिनिमम टाइम पीरियड। तो इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए हमें दो फॉर्मूले चाहिए। सबसे पहले फंडा चाहिए, फंडा क्या है, ओके है। टेक क्या है, तो टेक भी ओके है, टेक और फंडा दोनों ओके है। अब हमारे पास फिर ऑप्शन आता है कि हमें विद स्टॉप लॉस जाना है, विद एसएल जाना है या विदाउट एसएल जाना है। हमारे पास फिर ये फॉर्मूला आता है। तो हम इसमें क्या करेंगे, अगर हम विद एसएल जाना चाहते हैं, अगर हम विद एसएल जाना चाहते हैं तो यहां पे क्या इंपॉर्टेंट लेवल होगा, रुपीज थर्टी सेवन। ध्यान रखिएगा क्लोजिंग बेसिस, क्लोजिंग बेसिस ये हमें ध्यान रखना होगा। रुपीज थर्टी सेवन का क्लोजिंग बेसिस इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। वन और टू ईयर अगर हम बैठना चाहें, रिटर्न एक्सपेक्टेशंस क्या हो सकती है यहां से, एक से दो साल के अंदर रिटर्न काफी अच्छा हो सकता है, बट उसमें हमें राइड करना चाहिए। बाकी आपकी इच्छा है कि आप तीस, चालीस, पचास, साठ परसेंट कहां बेच के निकलते हो, वो आपकी इच्छा है, लेकिन हमें राइड करना चाहिए। और बीच में अगर ट्रेंड खराब हो तो हमें बदलना भी चाहिए। जैसे इसमें पहले ट्रेंड खराब था तब तक हमारा व्यू खराब था, जैसे ट्रेंड चेंज हो रहा है हमारा व्यू भी चेंज हो रहा है यहाँ पे, तो इसी तरह हमें व्यू चेंज करना आना चाहिए। तो अभी विद एसएल जाना है तो 37 इंपॉर्टेंट क्लोजिंग बेसिस। अगर कोई विदाउट एसएल जाता है देन बाय ऑन डिप करनी चाहिए। कोई विदाउट एसएल जाएगा तो वो क्या करेगा यहाँ पे, बाय ऑन डिप, यानी 37 के भी नीचे आता है तो उसे बाय ऑन डिप मोड में एक्टिवेट हो जाना चाहिए। अब ये कैसे क्लियर होता है, ये ऐसे क्लियर होता है कि मान लीजिए आपने स्टॉक 43 पे लिया और आपकी कैपेसिटी है यहाँ पे, अ, 23 भी आ जाए तो आप कहोगे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं और ऐड कर लूंगा, मेरे पास पैसा है, तो उसको 37 का एसएल फॉलो नहीं करना चाहिए। जो कहता है कि नहीं मेरे को यहाँ पे 37 के नीचे आया तो मैं पांच छह हजार का लॉस खा सकता हूं, इससे ऊपर का नहीं खा सकता, तो फिर वो हजार शेयर लेकर यहाँ पे बैठ जाएगा। इस बात को आपको क्लियर करना होगा कि आपका रिस्क टेकिंग कैसा है, आपका एडवाइजर आपको बता सकता है। तो यह स्क्रीनशॉट आप लेना चाहें and take the screenshot and consult with your advisor. ये आपका हो गया। यहां पे हम बात करेंगे कि अभी स्विंग ट्रेड है क्या, कोई क्या कोई स्विंग ट्रेड है, तो वो भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस जरूर करना चाहूंगा। स्विंग ट्रेड यस 45 के अबो है। कब है? रुपीज 45 के अबो है। 45 के ऊपर जाएगा तो एक स्विंग ट्रेड जो वो यहाँ पे एक्टिवेट होगी, तब तक स्विंग ट्रेड एक्टिवेट नहीं है। उस केस में रुपीस 40 जो है वो इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। अब देखो अब लेवल चेंज हो रहे हैं थोड़े, 40 जो है वो इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहने वाला है, इस बात को आप नोट डाउन करिए। और 49 रुपीस जो है वो सबसे पहला रेजिस्टेंस रहेगा, यहां से जब ऊपर जाएगा 49 सबसे पहला रेजिस्टेंस होने वाला है। उसके बाद में 52 रुपीज सेकंड रेजिस्टेंस होगा। अगर हम इसके ऊपर जाते हैं स्विंग के लिए तो ये सेकंड रेजिस्टेंस होगा and then 56 rupees plus third resistance होगा। ये कब की कहानी है? जब 45 के ऊपर स्टॉक क्लोज कर दे, उसके बाद में 49, 52, 56 विद इंपॉर्टेंट सपोर्ट ऑफ 40 रुपीज।
अब ये किसके साथ बात करोगे? अपने एडवाइजर के साथ। एडवाइजर नहीं है, खुद का दिमाग लगाओ, क्या मेरे में कैपेसिटी है इतनी है तो चलते हैं, चार्ट खोलो, स्टडी करो। तो ये हो गया स्विंग ट्रेड वालों के लिए। इतना आपको क्लियर करना होगा कि आप किस वे में, किस डायरेक्शन में जाना चाहते हैं। अब तीनों की बात करी, मेरा डिस्क्लोजर मैं देना चाहता हूं, यहां पे हमने तीनों की बात करी। मैंने आज ही 43.25 रुपीस एंड 43.15 रुपीस पे कुछ shares जो है वो इस कंपनी के बाय करे हैं, लेकिन कितने करे हैं वो मैं आपको बता दूं। जितनी मेरी कैपेसिटी है उसका मैंने 65% ही बाय किया है, जितनी मेरी कैपेसिटी है उसका 65% ही बाय किया है। रिमेनिंग 35 क्यों नहीं किया? क्योंकि मैं इसमें स्टॉप लॉस फॉलो नहीं करूंगा। मैं तैयार हूं, अगर ये स्टॉक यहां से 28-30 रुपए या 24 रुपए भी आता है तो मैं ऐड करने को तैयार हूं, और 2-4 साल लगाते हैं तो मैं दे सकता हूं, क्योंकि मुझे ट्रेवल इंडस्ट्री का फ्यूचर अच्छा लग रहा है तो मैं इसमें टाइम देने को तैयार हूं एक लिमिटेड अमाउंट के साथ। अब फ्यूचर अच्छा लग रहा है इसका मतलब ये नहीं होता हम अपनी पूरी कैपिटल यहां पे डाल दें और हमें तो देखो फ्यूचर अच्छा लग रहा था, ये स्टॉक क्यों नहीं चल रहा, ऐसी सिचुएशन भी आ सकती है। तो उसमें हम क्या करेंगे, हमारे पास खाली एक सेक्टर में पैसा नहीं लगा हुआ, मान लो इस सेक्टर में पैसा डेढ़ दो साल मेरा ब्लॉक भी रहता है, मुझे कोई चिंता नहीं है, बाकी सेक्टर्स में आएगा। उसमें फार्मा एक one of the major candidate हो रखा है जो अभी रिसेंट में मुझे अच्छा रिटर्न भी दे रहा है। तो यही मैं आपको समझाना चाहता हूं कि हम बैठते हैं तो माइंडसेट क्लियर करके, मैं क्लियर माइंडसेट हूं, 65% लिया है, 35% कब लूंगा, या तो नीचे आएगा तब, या 45 के ऊपर क्लोज कर देगा तब। तो मेरा बहुत व्यू इसमें क्लियर है। 43.25 पे ली कुछ क्वांटिटी, 43.15 पे ली है। हो सकता है ये थोड़ा नीचे भी आ जाए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। नीचे मिलेगा तो मैं एड मोर करने को तैयार हूं, टाइम देने को तैयार हूं, क्योंकि सिर्फ एक स्टॉक पोर्टफोलियो में नहीं है, दूसरे भी है। हो सकता है परफॉर्म ना करे, ना करे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जहां तक मुझे लगता है 45 की क्लोज के बाद में रुपीज 40 इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो जाएगा, मेरा भी हो जाएगा। उसके बाद मैं भी 40 को इंपॉर्टेंट सपोर्ट कर सकता हूं और फिर हम राइड करेंगे इसको, धीरे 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 राइड करेंगे और टाइमली इससे एक अच्छा प्रॉफिट लेके फ्री वाले stocks को रख देंगे। मैं जल्दी एक वीडियो भी लाऊंगा दोस्तों आपके सामने, जहां पर मैं अपने फैमिली मेंबर का ही जो अकाउंट है वो आपके साथ शेयर करूंगा, जिसमें मैंने फ्री वाले stocks परचेज करके रखे हुए हैं, उसमें अच्छा प्रॉफिट हो रहा है और वो मैं आपके साथ शेयर भी करना चाहूंगा। वो फ्री वाले stocks काफी अच्छे हैं, उसमें लगभग 25-30 लाख का वो पोर्टफोलियो है, फ्री वाले stocks है सारे के सारे। तो वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि वो पोर्टफोलियो कैसे बनाते हैं और टैक्स के बेनिफिट उसमें हम कैसे ले लेते हैं, वो सारी चीज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। फिलहाल ये एनालिसिस मैंने अपनी तरफ से पूरी करी है, फिर भी मेरी कोई त्रुटि रही हो तो क्षमा करने का कष्ट बिल्कुल करिएगा। अगर आप ऐसी एनालिसिस सीखना चाहते हैं, वेव एनालिसिस में आइए। वेव एनालिसिस ट्रेनिंग प्रोग्राम है जहां एक समय में मैं एक इंसान को सिखाता हूं। अगर आप सीखना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल मिल जाएगी, कॉन्टैक्ट कर सकते हो इस नंबर पे भी, Whatsapp करके अपना कॉल शेड्यूल करा सकते हैं और आप हमारे साथ वेव एनालिसिस में कनेक्ट हो सकते हैं। चैनल की डायमंड मेंबरशिप लेना चाहते हैं, ले सकते हैं। डायमंड मेंबरशिप है क्या, पहले ये सुन लीजिए। आप सिर्फ मुझसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट, रेजिस्टेंस और स्टॉक का ट्रेंड पूछ सकते हैं, ये है डायमंड मेंबरशिप। आपको आ, हमसे पूछने की इजाजत होगी Whatsapp Group में, ये ध्यान रखिए। दिन में 2 घंटे Whatsapp Group की जो चैट विंडो है वो ओपन होगी। और एसटीपी चार्ट स्कैनर क्या है, एसटीपी चार्ट स्कैनर में जो इंपॉर्टेंट चार्ट मुझे नजर आते हैं जहां पे ब्रेकआउट या रिवर्सल होने वाला हो, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं।
इसमें लेकिन किसी टाइप से कोई रिकमेंडेशन आती ही नहीं है, सिर्फ चार्ट आएगा आपके सामने। और बाय सेल होल्ड की रिकमेंडेशन मुझसे प्राप्त करनी है तो वो अभी फिलहाल संभव नहीं है और ना मैं आगे इस मूड में हूं, तो बाय सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं मिलेगी। लेकिन हाँ, ट्रेनिंग अगर आप बनना चाहते हैं, वेब एनालिसिस सीखना चाहते हैं, उसमें मैं सब कुछ आपको बता सकता हूं, क्योंकि वो एग्जाम्पल हम एजुकेशन के लिए आपको क्लियरली दे सकते हैं। अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।